आओ। इतनी रात गए यहाँ कैसे आ गई?
पतिदेव को नींद की गोलियां खिलाकर।
अपने पापों का प्रायश्चित करने के लिए बीस दिन का व्रत और रख लिया है।
बीस दिन और? क्या बात है, किस पाप की सजा दे रहे हो मुझे?
दोष तुम्हारा नहीं, मेरा है।
दोस्तों 1996 में रिलीज़ हुई आमिर खान की फिल्म राजा हिंदुस्तानी के वो गाना परदेसी परदेसी जाना नहीं आज भी लोगों को याद है। इस गाने में आमिर खान के साथ कल्पना अय्यर भी एक बंजारन के रोल में नजर आई थी। कल्पना अय्यर एट्टीज़ की हिट आइटम गर्ल रह चुकी है, जिन्होंने कई फिल्मों में वैम्प का किरदार भी निभाया है। कल्पना अय्यर एक ऐसी एक्ट्रेस के तौर पर उभरी जिन्होंने फिल्मों में आइटम नंबर्स को एक नई पहचान दी। जब भी कल्पना अय्यर की बात होती है तो यकायक उन पर फिल्माए गए गाने भी जहन में आ जाता है। फिल्म वारदात का तू मुझे जान से भी प्यारा है, या फिर disco dancer का कोई यहाँ आहा नाचे नाचे, या फिर लूटमार फिल्म के जब छाए मेरा जादू कोई बच ना पाए जैसे कई गाने कल्पना अय्यर की याद दिलाती है। कल्पना अय्यर काफ़ी सेंसुअल और आकर्षक छवि वाली हीरोइन मानी जाती थी। वो न सिर्फ एक बेहतरीन एक्ट्रेस रही बल्कि ज़बरदस्त पॉप सिंगर भी रही, जिन्होंने कई लाइव शोज़ में परफॉर्म भी किया। 1980 के दशक की शुरुआत से 1990 के दशक के मध्य तक 100 से अधिक फिल्मों में अभिनय करने वाली ये अभिनेत्री का जन्म 17 अप्रैल 1955 को बॉम्बे में हुआ था। उनकी पहली film Raj Babbar Poonam Dhillon starrer film Poonam 1981 में रिलीज हुई थी। कल्पना अय्यर की बेहतरीन एक्टिंग का नमूना अंजाम, राजा हिंदुस्तानी, हम साथ साथ है, वारदात, disco dancer और सत्ते पे सत्ता जैसी फिल्मों में देखने को मिला और फिर अचानक ही एक दिन कल्पना अय्यर फिल्मों से ही गायब हो गई। Bollywood स्टार अमजद खान यानी गब्बर के साथ कल्पना अय्यर का अफेयर खूब चर्चे में रहा। कहा जाता है कि कल्पना अय्यर अमजद खान के प्यार में इस कदर दीवानी थी कि अमजद खान के मौत हो जाने के बाद उन्होंने कभी शादी नहीं की और आज भी बासठ साल के उम्र में भी वो अनमैरिड है। एक इंटरव्यू में कल्पना से जब शादी के बारे में सवाल किया गया तो उन्होंने कहा था, मैंने शादी क्यों नहीं की, ऐसे कई सवाल हैं।
जिनका जवाब मैं नहीं दे सकती। शायद मुझ में शादी करने की हिम्मत नहीं थी या फिर मैं शादी के लिए बनी ही नहीं थी। रिश्ते बनाना बहुत तकलीफदायक होता है। काश मैंने शादी की होती या फिर कम से कम मेरा कोई बच्चा होता। बता दें कि कल्पना अय्यर आखिरी बार 1999 में सूरज बड़जात्या के फिल्म हम साथ साथ हैं में नजर आई थी। क्या आप जानते हैं कि कल्पना अय्यर आज कहाँ है और क्या कर रही है? कल्पना अय्यर फिल्मी दुनिया और ग्लैमर की चौकाचौंध से दूर दुबई में है और वहां अपना एक रेस्टोरेंट चला रही है। ये बात कल्पना अय्यर के फैंस को चौंका सकती है और साथ ही उन लोगों को भी जो कल्पना अय्यर जैसी बोल्ड और बेहतरीन एक्ट्रेस के बारे में जानना चाहते हैं। लेकिन कल्पना अय्यर को इस बात से कोई गुरेज नहीं है कि वो फिल्में छोड़ एक रेस्टोरेंट चला रही है। कुछ साल पहले दिए गए एक इंटरव्यू में कल्पना अय्यर ने फिल्में छोड़ दुबई आने के बारे में बातचीत की थी और बताया था कि क्यों वो दुबई आई और रेस्टोरेंट के बिजनेस में जुट गए। कल्पना अय्यर ने कहा था, कुछ तकलीफ़ों और परेशानियों के चलते मैं दुबई आई। निजी तौर पर मेरी ज़िंदगी में कुछ ऐसी चीज़ हुई जिनसे मैं बुरी तरह से टूट गई थी और मेरी वजह से मेरी फैमिली को भी काफ़ी तकलीफ़ हो रही थी। मुझे लगने लगा था कि मैं कुछ नहीं कर पाऊँगी और तभी एक्टर राजन सिप्पी और उनके वाइफ ने मुझे दुबई आने का मौका दिया और एक काम भी दिया। इस तरह मैं दुबई में राजन सिप्पी के रेस्टोरेंट द मुगल रूम में होस्टेस का काम करने लगी और बाद में मुझे एम्बेसडर होटल के मालिक ने अपने यहाँ नौकरी दी। कल्पना अय्यर अपनी ज़िंदगी में खुश है और हम फिल्म लवर्स चाहते हैं कि वो हमेशा खुश रहे। उनके जैसे बेहतरीन अभिनेत्री फिल्मों में फिर से वापसी अगर कर पाती तो ये फिल्मी दुनिया और हम फिल्म लवर्स के लिए बेहद अच्छा होता।